जिला परिशद अधिकारी कर्मचारी महासंथ की चमबा खंड इकाई ने राज्य कार्यकारिनी के आहवान पर गुरुवार को पंचायत कार्याले की चाबियां सामूहिक तोर पर खंड विकास अधिकारी कार्याले के अधिक्षक के पास जमा करवा दी है इकाई के अध्यक्ष केप सिंग ने बताया कि विभाग की ओर से नोटिस जारी किये गए थे इसमें ड्यूटी पर वापस लोटने को कहा गया था इसके अलावा पंचायत में कार्य की वेकल्पिक व्यवस्था की बात कही गई थी उन्होंने कहा कि इसके विरोध स्वरूपी राज्यकार्यकारिनी के आहवान पर पंचायत सचिवोंने कार्याले की चाबियां खंड विकास अधिकारी कार्याले में जमा करवाई है उन्होंने दोहराया की सरकार जल्द महासंद की मांगों को पूरा करते हुए जिला परिशद कैड़के कर्मचारियों व अधिकारियों का ग्रामीन विकास या पंचायत विभाग में विलेकर भविश्य को सुरक्षित बनाए लिखा गया था हमें कि आप विकल्पिक विवस्ता की गई है विवाग से और आप जो है आप कार्य वार तो हम दे Carnike नहीं सकते हैं लेकिन हमने अपने कार, यक्षित, घर की चाप ईबंसा, स्वामविक आज खंड करा लेए चंबा में सुभिडेन्ट के पास जम्ह करवादी गई है और अगर सरकार ने जो विवस्था की है उसके अंतरगत जो आज हमने सामीख तोर पर जो चाबिया जम्ह करवादी है लेकिन अगर सरकार हमारा कारया नहीं करती है तो ये धीरे धीरे आगे जो है ये जो अंदोलन की बढ़ता जाएगा हमारी मांग ए सरकार की जल्दी से जल्दी इसको पूरण किया जाए लेकिन हमा आज हमारी कारण लोग समझ रहे हैं कि हमारे कारण जो लोगों को जनव परमान पत्तर परिवार जिस्टर के नाकल बगारा जो नहीं मिल जाई है इस देवस्ता को के लिए ज जो हमारे आज सारे जितने भी सचिव गण आये थे उन्होंने जो मुझे प्रतित्तर चुने हैं जो हमारे राजय कारणी के अदेश थे कि आज जो है आप अपनी चाबियां जो है खंड कराले में जम करवा दो